चलिए तो बात करने वाले हैं हिंदुस्तान जिंक के बारे में। दोस्तों, आप जानते हैं कि जिस तरीके से लगातार इस कंपनी की परफॉर्मेंस हमें दिखाई दे रही है, पिछले छः महीने से तो कमाल ही कर रखा है। लगातार स्टॉक्स के अंदर हम लोग को मजबूत लेवल्स भी अब तक देखने को मिल चुके हैं। देखिए, अगर कंपनी अच्छी खासी चल रही है, परफॉर्मेंस ठीक ठाक दिखाई दे रही है, तो नॉर्मल सी बात आपको रिटर्न भी अच्छे खासे देखने को मिलेंगे। हाँ, ये बात ज़रूर है कि ऐसे रिटर्न तो आपको इस कंपनी के अंदर देखने को नहीं मिले हैं कि कहा जा सके कि बम्पर रिटर्न इसके अंदर बनते हुए नजर आए हैं, बट ओवरऑल जो है पैसा इसके अंदर बन रहा है डेफिनेटली। तो पिछले छः महीने की जो परफॉर्मेंस दिखाई दे रही है, लगभग अड़तीस परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी आपको स्टॉक्स के अंदर हो चुकी है। और अगर पिछले एक साल का मोमेंटम देखें तो लगभग चौहत्तर परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी स्टॉक्स के अंदर हम लोग को देखने को मिल रही है। और अगर ओवरऑल देखें तो स्टॉक्स की परफॉर्मेंस किस तरीके की दिखाई दे रही थी, तो लगभग गिरावट हमें देखने को मिली थी 2017 में तीन सौ रुपये से ऊपर के लेवल दिखाई दिए थे और वापस से स्टॉक्स के अंदर लगातार रिकवरी यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे जो हम लोग को मजबूत पक्ष दिखाई दे रहा है वो ये है कि फ़िलहाल की डेट में इस स्टॉक्स का जो ट्रेंड इस समय बना हुआ है वो पॉजिटिव है। साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँगा कि आज के दिन एक बिग अचीवमेंट इस कंपनी के हाथ में लगता हुआ नजर आया। हिंदुस्तान जिंक को खनन उद्योग की 2021 की सबसे ज़्यादा स्थायी कंपनी घोषित किया गया है। तो इसके लिए कंपनी को एक अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। अब देखिए, जो आज के दिन इस कंपनी को अवार्ड मिला है तो हिंदुस्तान जिंक क्या प्रोड्यूस करती है, तो ये जिंक लेड सिल्वर प्रोड्यूस करती है इंडिया के अंदर। तो इसको जो है मोस्ट सस्टेन कंपनी का जो है दर्जा दिया गया है माइनिंग इंडस्ट्री के अंदर, किसके द्वारा, वर्ल्ड फाइनेंस के द्वारा। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि जिस तरीके से कंपनी लगातार प्रयास करती हुई नजर आ रही है, अपने बिजनेस के अंदर मॉडिफिकेशन करती हुई नजर आ रही है, तो कहीं ना कहीं अच्छा खासा इसका पॉजिटिव इंपैक्ट हमें कंपनी के स्टॉक्स के अंदर भी देखने को मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि हिंदुस्तान जिंक के जो सी ई ओ हैं अरुण मिश्रा, उन्होंने इस उपलब्धि पर टिप्पणी करते हुए भी बताया है कि एक स्मार्ट और टिकाऊ वैश्विक संगठन बनाने के लिए एक लगातार जो है अग्रसर हैं। और ये भी उन्होंने बताया कि कहीं ना कहीं डिजिटाइजेशन का जो सॉल्यूशन वो लेकर आएंगे और अपनी कंपनी की परफॉर्मेंस लगातार मजबूत करने के लिए फ़िलहाल की डेट में इस, इस पर काम भी कर रहे हैं। तो अभी फ़िलहाल की डेट में जो माइनिंग उद्योग हम लोग को दिखाई दे रहा है तो वहाँ पे ये सबसे ज़्यादा हम लोग को सस्टेन कंपनी 2021 की देखने को मिल रही है। साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँगा कि कंपनी के जो की पॉइंट्स हैं वो क्या दिखाई दे रहे हैं। तो सबसे पहले मार्केट वैल्यू कितनी है, लगभग एक लाख तिरालीस हज़ार चार सौ पचास करोड़ का मार्केट कैप है। करंट प्राइस आपने देख ही लिया, लगभग तीन सौ चालीस रुपये के आसपास इस समय चल रहा है। हाई लो देखें तो तीन सौ बासठ रुपये के आसपास तक गया था और अगर बावन वीक लो की बात करें तो एक सौ बयासी रुपये के आसपास निकल के आ रहा है। स्टॉक पी देखें तो अट्ठारह के आसपास दिखाई दे रहा है। बुक वैल्यू की बात करते हैं तो छिहत्तर की है। डिविडेंड यील्ड की बात करें तो six point two seven percent के आसपास देखने को मिल रही है। आर ओ सी पॉजिटिव दिखाई दे रही है, आर ओ ई पॉजिटिव है। फेस वैल्यू की बात करते हैं तो दो रुपये फेस वैल्यू का ये शेयर है। साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँगा कि कंपनी के प्रोस एंड कॉन्स क्या दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जो पॉजिटिव पॉइंट्स हैं वो ये हैं, stock is providing a good dividend yield. तो यहाँ पे जो हम लोग को डिविडेंड यील्ड देखने को मिल रही है अच्छी खासी है, लगातार ये कंपनी हम लोग को डिविडेंड भी प्रोवाइड कराती हुई चली आ रही है। साथ ही में जो अगला पॉइंट निकल के आ रहा है वो ये है कि यहाँ पे हेल्दी डिविडेंड पे आउट, लगातार जो है ये कंपनी, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि लगातार ये कंपनी हम लोग को डिविडेंड प्रोवाइड कराती हुई चली आ रही है। बट इसके अंदर एक नेगेटिव पॉइंट्स भी निकल के आ रहा है, वो ये है कि पुअर सेल्स ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिल रही है लगभग नौ दशमलव आठ जीरो परसेंट के आसपास पिछले पाँच सालों में। देखिए पीयर्स में अगर देखें काफ़ी सारी कंपनियाँ दिखाई दे रही हैं, तो हिंदुस्तान जिंक्स, जिंक का नाम तो पहले नंबर पर ही आ रहा है और इसके बाद में काफ़ी सारी कंपनियाँ निकल के आ रही हैं। तो अच्छी खासी इसकी पी आपको देखने को मिल रही है और प्राइस वैल्यू लगभग तीन सौ उनतालीस चालीस रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है। मार्केट कैप काफ़ी ठीक ठाक है। डिविडेंड यील्ड की अगर बात करते हैं तो काफ़ी अच्छी खासी है। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो सारी कंपनियाँ आपको दिखाई दे रही हैं, तो एक कंपनी इस तरीके की भी दिखाई दे रही है जिसका प्राइस लगभग चार सौ पचहत्तर रुपये के आसपास चल रहा है। बट अगर उसका वैल्यूएशंस देखें, मार्केट कैप देखें तो मात्र एक सौ बयालीस करोड़ का है। तो ये भी चीज़ आप यहाँ थोड़ी सी ऑब्जर्व करके चल सकते हैं। साथ ही मैं बताना चाहूँगा कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे किस तरीके का एक्शन कंपनी के अंदर देखने को मिल रहा है। देखिए अगर अभी क्यू फोर की बात करते हैं तो छः हज़ार नौ सौ सैंतालीस करोड़ के आसपास सेल्स देखने को मिली थी, इससे पहले छः हज़ार करोड़ के आसपास थी। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपनी की सेल्स बढ़ती हुई नजर आ रही है। कंपनी के खर्चों के अंदर हम लोग को बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करते हैं तो इसके अंदर हम लोग को बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स हम लोग को यहाँ पे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही मैं बताना चाहूँगा कि कंपनी का नेट प्रॉफिट भी इस बार बढ़ा है। बाईस सौ करोड़ के आसपास हम लोग को पिछले वाले क्वार्टर में देखने को मिल रहा था और अगर अब की बात करते हैं तो चौबीस सौ इक्यासी करोड़ के आसपास दिखाई दे रहा है। अर्निंग पर शेयर के अंदर गजब का उछाल इस समय देखने को मिल रहा है। 5.21 के आसपास आपको पिछले वाले क्वार्टर में देखने को मिल रहा था और अगर अभी की बात करें तो पाँच दशमलव आठ सात के आसपास निकल के आ रहा है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे किस तरह की ये कंपनी दिखाई दे रही है, तो सेल्स की अगर बात करते हैं इस बार बाईस हज़ार छः सौ उनतीस करोड़ के आसपास देखने को मिली, जो कि अगर पिछले साल देखें तो मात्र अठारह हज़ार पाँच सौ इकसठ करोड़ के आसपास थी। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी की सेल्स बढ़ती हुई नजर आ रही है। इसी तरीके से ऑपरेटिंग प्रॉफिट के अंदर भी हम लोग को यहाँ पे उछाल देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स वो भी हम लोग को बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो इसके अंदर भी उछाल देखने को मिल रहा है। अर्निंग पर शेयर देखें तो इसके अंदर भी गजब का मोमेंटम हमें लॉन्ग टर्म में देखने को मिल रहा है। अब देखिए कंपनी की बैलेंस शीट देख लेते हैं। तो शेयर्स की अगर बात करते हैं, शेयर्स कैपिटल लगभग आठ सौ पैंतालीस के आसपास देखने को मिल रहा है। रिजर्व्स कितने हैं? लगभग इकतीस हज़ार चार सौ अड़सठ करोड़ के आसपास हैं। तो कहने का मतलब ये कि पिछले साल की अपेक्षा हम लोग को यहाँ पे रिजर्व्स कम होते हुए नजर आए, तो एक डिसअपॉइंटमेंट करने वाली बात है। साथ ही मैं बताऊंगा कि बोरोइंग्स इसकी बढ़ती हुई नजर आ रही है, छः सौ ग्यारह करोड़ के आसपास हम लोग को पिछले साल देखने को मिल रही थी और अगर अभी देखें तो छः हज़ार चार सौ तिहत्तर करोड़ के आसपास हो चुकी है। साथ ही बताना चाहूँगा कि जो असेट हम लोग को पिछले साल लगभग छियालीस हज़ार नौ सौ पचहत्तर करोड़ के आसपास देखने को मिल रहे थे, तो इस बार उसके अंदर भी हम लोग को गिरावट देखने को मिली है, पैंतालीस हज़ार सात सौ सत्ताईस करोड़ के आसपास हो चुकी है। देखिए इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि जिस तरीके से कंपनी के अंदर हम लोग को हलचल देखने को मिल रही है, सारी चीज़ें आपको देख लेनी चाहिए कि स्टॉक्स लगातार दौड़ता हुआ नजर आ रहा है और आप भारी भरकम क्वांटिटी उठाते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये की पॉइंट जो है आपको सही तरीके से देख लेनी चाहिए कि स्थिति इस समय किस तरीके की दिखाई दे रही है कंपनी की।
अब देखिए एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट इसके अंदर निकल के आ रहा है, वो क्या है? अगर फिलहाल की डेट में जो मोड देखें, यानी कि बुलिश मोमेंटम में इस समय स्टॉक्स दिखाई दे रहा है। देखिए पिछले एक साल से लगातार दौड़ रहा है, लगातार तेज़ी के संकेत इस कंपनी के अंदर प्राप्त हो रहे हैं, अच्छा खासा मोमेंटम बन रहा है। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ आप थोड़ी सी नोट करके चल सकते हैं। फिलहाल की डेट में जो हम लोग को शॉर्ट मूविंग एवरेज देखने को मिल रहा है उससे ऊपर ये ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। मीडियम टर्म का जो मूविंग एवरेज है उससे ऊपर है और long term moving average average से भी ऊपर इस समय ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। अब देखिए दूरी कितनी देखने को मिल रही है बावन वीक लो से, तो लगभग छियासी परसेंट का अंतर जो है आपको स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल रहा है। साथ ही मैं बताना चाहूँगा कि इस समय जो बावन वीक हाई है वो काफ़ी नज़दीक है इस स्टॉक्स के, लगभग छः दशमलव तीन दो परसेंट के आसपास दूरी आपको देखने को मिल रही है। अब अगर इस स्टॉक्स की परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो ये हम लोग को आउट परफॉर्मर दिखाई दे रहा है। Hindustan zinc up by 4.65% versus Nifty 50 up point nine four percent के आसपास। तो निफ्टी फिफ्टी के अंदर इतनी आपको तेज़ी दिखने को मिली है, जबकि अगर स्टॉक्स की बात करते हैं तो चार दशमलव छः पाँच परसेंट के आसपास आपको इसके अंदर उछाल देखने को मिल रहा है। ये रोलिंग पैटर्न्स किस तरीके के हैं, तो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी इसके अंदर बनी हुई है चौंसठ दशमलव नौ दो परसेंट के आसपास। पिछले वाले क्वार्टर में भी इतनी थी और काफ़ी समय से इतनी ही है। तो कहने का मतलब ये कि प्रमोटर्स के द्वारा कोई माल नहीं बेचा जा रहा है। एफ आई की बात करते हैं वन पॉइंट वन जीरो परसेंट के आसपास देखने को मिल रही है। पिछले वाले क्वार्टर में कितनी थी, वन पॉइंट वन टू परसेंट के आसपास, तो इस बार जो है उनके द्वारा बिकवाली हुई है। डी आई की बात करते हैं तो इस इनके अंदर कोई भी चेंज हमें देखने को नहीं मिल रहा है। अगर गवर्नमेंट की बात करते हैं तो कोई चेंज नहीं देखने को मिल रहा है। साथ ही अगर पब्लिक की होल्डिंग की बात करते हैं तो एक दशमलव आठ दो परसेंट के आसपास पिछले वाले क्वार्टर में थी और अगर अभी की बात करें तो एक दशमलव आठ तीन परसेंट के आसपास देखने को मिल रही है। दोस्तों अगर आप नए हैं, Demat Account ओपन कराना चाहते हैं तो आप UPSTOX के अंदर Demat Account ओपन करा सकते हैं। बेहतरीन कंपनी इसलिए दिखाई दे रही है क्योंकि लॉन्ग टर्म डिलीवरी बिल्कुल फ्री है, होल्डिंग पर किसी भी तरीके का ब्रोकरेज चार्ज नहीं लेती है। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहां से जाकर आप सीधे Demat Account ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.